हलो फ्रेन विल्कम टू माई चैनल से जेडी साइंस क्लासेश जेडी साइंस क्लासेश में आप सभी का स्वागत है आज हम अलावाद हाई कोट ग्रूप सी का पेपर साल्व करेंगे जो 18 दिसंबर 2022 का हुआ है देखेंगे इसमें हिंदी का पेपर आज हम साल्व करेंगे हिंदी के कोश्चन किस प्रकार इसमें पूछे गए थे तो आए देखते हैं पहला कोश्चन इसमें कोश्चन नमबर देखे 26 पूछा था वोनहार बिरवान के होत चिकने पात लोकोक तिहेतु उचित आर्थ पताईए तो इसका आपका आर्थ दूसरा वाला हो जाएगा वोनहार के लच्छन प्रारंब से ही प्रकट होने लगते हैं तो 26 का दूसरा हो जाएगा आए कोश्चन नमबर शकेन नमबर देखते हैं निमखित में सब्दों के विलोम यूग में बताना इसमें विलोम देखिए इसमें विलोम बताना है तो पहला अस्त का उदै सही है आ देखिए अर्थ का अर्थ का अर्थ का गलत है इसमें सी नमबर गलत है तो आबिरभाव का तिरो भाव सही है अनुरक्ति का बिरक्ति सही है तो जेखिए जिसमें सी नहीं है सी है वो वाला बिरकुल नहीं होगा तो देखिए यह तीन में सी सी दिख रहा है तो पहला ही आप सकें तो इसको डारेक्ट कॉस्चन ही बता देंगे देखिए यह देख लेजिए गध्यांस कि आईए देखते हैं कॉस्चन इसमें कैसे पूछे हुए थे तो कॉस्चन नंबर अठाइस पूछा था निम लिखित में से मनुस का जन्म सिध्ध अधिकार है तो इसमें आप पढ़ेंगे तो कॉस्चन आपका पहला ही मिलेगा स्वाधीन्ता स्वाधीन्ता हो जाएगा देखिए आप्शन नंबर शेकें पढ़िए सेकेंन्ड कह रहें की सोने के पिजड़े की सलाखों से Stanford किस भाव से प्रेष्ण होकर टकराता है तो इसमें देखिए आपको स्वतंत्र होकर पिजड़े से बाहर जाने के लिए तो सवतंत्र होना चाह रहा है तो सेकेंन्ट नंबर हो जाएगा थर्टी नाइन देखिए, तीस नमबर है क्वेशन, एक मिनिट देख रहते हैं, क्वेशन नमबर, हाँ, क्वेशन नमबर तीस देखिए, परदीनता का भाव व्यक्त की कौन सी सक्ति का अपहरण कर लेता है, तो ये सोचने समझनेगी, भई, किसी के परदीन रहोगे, तो उसमें आपकी कोई सोच समझ आपकी एकदम खत्म हो जाएगी, तो ये आपसन नमबर, इसमें ढूणेंगे, तो मिलेगा, तीस का चोधा सही ह है, आज देखते हैं, एकतिस नमबर कोश्चन, एकतिस नमबर प्रस्ण कह रहा है कि, प्राली की प्रवितियां तब कुंठित हो जाती हैं, जब वहां, तो कैसा हो जाता है, परदीन हो जाता है, तो आप्शन नमबर, एकतिस का तीसरा हो जाएगा, एकतिस का तीसरा हो तेशतय क्या है उसका मन उसका अपना किसी प्रकार का ब्यक्तित तो नहीं होता है। तो चव्था हो जाएगा इसमें चव्था हो जाएगा देखिए आ नीचे दिया है पराधीन व्यक्ति का अपना किसी प्रकार का कोई व्यक्ति तो नहीं होता है तो यह चव्था हो जाएगा 32 का चार नंबर हो जाएगा अप्शन आज देखते हैं देखिए हम मैच करने वाला फिर आया है निम फिर मिलान कीजिए 33 नंबर कोशन देखिए कह रहा है कि जिग्यास हो जिसमें जानने की इच्छा हो फिर कह रहे हैं कि परोच है परोच मतलब जो आँखों के सामने ना हो असक्त जिसमें सक्ती ना हो और निसाच्छा जानते हो रात को चलने वाला तो आप्शन नंबर 33 का देखिए दूसरा नंबर दिख रहा है हो जाएगा जिसने लाल कमीज पहनी है वह मेरा परोची है वाक का सरल वाक का रुपांतरान होगा पुछा है तो ये आप्शन नंबर 4 हो जाएगा लाल कमीज वाला मेरा क्या है परोची है क्वेशन नंबर आईए देखते हैं अगला 35 नंबर देखिए क्या पूछ रहा है करें कि करें कि सामने के मकान में रहने वाली सुसीला अतियंत मेधवी छात्र है रेखांकित सब्ध पदबंद का सही विकल्प है तो इसमें आपका क्या हो जाएगा संग्या हो जाएगी क्योंकि किसी के बारे में पूछ रहा है तो सुसीला क्या है एक संग्या सब्ध है आईए इदर फिर से देखते हैं 36 नंबर कोश्यन देखिए 36 नंबर कोश्यन कह रहा है कि फिर कूट आया है आपका करें करें वाक्यों में प्रियुक्त सर्वनाम और उनके भेदों की भेदों मिलान किजिए तो इसमें मिलान करना है तो देखिए बाहर कौन है कौश्यन मार गया तो प्रश्न वाचक आ जाएगा ठिक और वह अपने आप चला जाएगा यह देखिए करें कि या या ले जाओ तो यह वह निश्चित वाचक में आ जाएगा मैं कल चला जाओंगा यह पुरुस वाचक में और यह जुबच रहा है आपका निश्व वाचक सर्वनाम में चला जाएगा तो इस प्रकार आपका question number पहला option इसमें हो जाएगा 36 का पहला हो जाएगा आईए अगला question देखते हैं करैं नाना जी फल खरीद कर घर आए वाक मेरे खांकित पद रचना की अधार पर क्रिया का कौंशा पे दें देखिए तो मतलब एक बीच चुकी है दूसरा काम आप करने जा रही है तो इसमें आपका दूसरा हो जाएगा पूर्व कालिक क्रिया 37 का प्रश्ण नंबर जो विकल्प होगा तीसरा हो जाएगा भविश्यत काल के भेदों का उचित विकल्प है तो ये आपका 38 का तीसरा नंबर सामान भविश्यकाल और संभाब भविश्यकाल हो जाएगा तीसरा जunn 38 का तीसरा कि देखिए 49 number question देखिए 49 number question कह रहा ह। तो थोड़ा दूद हमारे लिए भी लेते आना तो ये अनिश्चित वाचक थोड़ा कम परिमाण में आता है तो ये अनिश्चित अब परिमाण वाचक विश्रन आए इतना नहीं पता कितना ले आना तो ये आपका 39 का पहला हो जाएगा अगे हम फोटी नंबर कोशन देखते हैं देखिए बटी नंबर कोशन रेखांकिस सब्द के कारक भेद के उचित बिकल्ब को चुलिए तो देखिए इसमें आपका करताने कर्म को कर्म को तो करें यहां पर दिया मैंने राधा को उस्तक दे तो यहां पर आपको आपदान कारक यहां है नहीं तो आपको दिखना है कि मैंने राधा को पुस्तक तो राधा के दोरा एक पुस्तक दी रही तो तो इसमें कर्म कारक हो जाएगा 40 का तीसरा आई अगला देखते हैं वहीं एक तारीस नंबर कोशन देखी निमखित में कुण सा सेट का इस तरी लेंक तो यह आपका सेठानी हो जाएगा एक तारीस का तीसरा नंबर आई आउदर देखते हैं कि निमखित में से ला उपसर्ग के बनने वाले सब्द देखिए उपसरघ क्या होते हैं जो सब्द के किसी मुखिषबद के पहले लग जाते यंड की कुछ परिवर्तन अर्फ में हो जाता है तो उसी को केते हैं उपसरग हमेंशा आगे लगता है तो देखिए इसमें लोटेरी लाजवाब लापता लाइलानзд तो इसमें आपके देखिए लॉटरी जो है यह एक सब्द है तो यह आपका यही पहला हो जाएगा इसमें नहीं पूछा है कि इसमें ला उपसर्ग नहीं है तो पहले आपसल में लॉटरी में उपसर्ग नहीं है युए एक मुख सब्द है 42 का पहला देखिए 43 नंबर question देखिए, कह रहा है कि मोटापा बुढ़ापा इन सब्दों में सही प्रत्य छांटी है, तो यह पा, तो पा हो जाएगा, जो प्रत्य मतलब जो बाद में सब्द लगता है, किसी मुख्य सब्द में बाद में लगकर उनका अर्थ वर्तित कर देता है, तो प्रत्य कहते बाद में मुटा पा, तो 43 का तीसरा, अप्सन हो जाएगा पा, देखिए 44, 44 नंबर question देखिए, निम्खित में सही वर्तनी वाला सब्द बताईए, तो इसमें सही वर्तनी वाला, 44 नंबर question देखिए, 44 नंबर तो यह चौथा हो जाएगा, question नंबर 44 का चौथा हो जाएगा, आईए question नंबर 45, 45 देखिए, मेरे को अपने मामा के घर जानी है, वाक में सुद्द वाक क्योंगा, तो भी यह इसमें पहला ही हो जाएगा, सुद्द वाक मुझे अपने मामा के घर जाना है, question नंबर 46 देखिए, कहरा है कि सुची एकस के साथ सुची दो को आपको मिलान करना है, देखिए कभी प्लस इस्वर तो कभी स्वर में चला जाएगा, पहला का तीसरा फिर कभी प्लस इंद्र पहले में चला जाएगा, वेद प्लस अंद्र चौथे में चला जाएगा, और स्यू प्लस आले स्यू, स्यू आले में चला जाएगा, तो आप्शन नंबर देखिए, इसमें 46 का पहला ही आप्शन मेंच कर रहा है, आप्शन नंबर 47 देखते हैं, देखिए, बिग्रा का समाज के साथ है, देखिए इसमें मिलान करना है, तो इसमें देखिए आपका सीता और राम, ये आपका दंद्र समाज में चला जाएगा, दोंद समाज में चला जाएगा, तो इस प्रकार देखिए, D का केवल और केवल एक में ही है, डी का केवल और केवल एक में ही है तो यह आप चवठा लगा दीजिए पूरा देखने पूरा आप मिला देजिए कोई इसमें परिशानी नहीं दूख आ एक का एक चवठा में हो जाएगा तक पुरुस समाज जैसे रिणर से मुक्ट से आ गया तो इससे चला जाएगा इसी प मनाली अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो सस्क्राइब और सेयर जरूर करिएगा हमारी चैनल को मनाली में अनेक अस्थान देखने योग है रेखांकित वाक्यांस के लिए निम्खित में से एक सब्द है तो भी अस्थान के नाम देखने के लिए अगां तो यह पहला ही हो जा अगर आए देखते हैं कोश्चन नमबर फॉट्टी नाइन तो इसमें देखने निम्खित अलंकारों में से अर्थालंकार का भेद कुछा है तो सब्दालंकार की यह है देखिए सब्दालंकार के सलेश अलंकार है अनुपरासा और यमक है तो यह तीसरा जो है उत्प्रेच अनुझे नमबर के रहें कि निम्खित में करोध को दर्शाने वाले राख तहने मूहावरा देखिए लाला पीट दिखाना भाग जाना इसका होता है खोण खुल ना आग पूनला होना ना दांत पीशना यह सब्दां करोध दिखाने कि प्रकार देखिए किस प्रकार कॉष्चन हमने कोष्चन है कि सभी कोष्चन आपको सही सभी किर्पर करागर कि क्यों कुछ मैं गलती है या आपको कुछ दूसरा लग रहा है तो हमें कमेंड बाक्स में जरूर बताईएगा और वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को share and subscribe जरूर करिएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्नवाद